नमस्कार बहुत स्वागते आप सभी का आप देख रखी है हमारा खाश शो खबरों के खिलाडी जी हाँ सैक्त अरब अमिरात के कई बड़ी शहरों में बार जैसे हालात उसक्त बने हुए है तस्वीरे आपको दिखाएंगे आप देख सकते हैं इन तस्वीरों में किस तरीके से यहाँ पर सड़कों पर पानी धर गया है चलधराब जैसे हालात है जो विहाईशी इलाकी है वहाँ पर भी जल जमाव हो किया है घरों के अंदर तक पानी घुसाया है शार जहां रासल खेमा और ऐसे कई इलाके कई शहर जहां जो सबसे जादा प्रभावित हुए हो और यह जो गाडियां आप देख रहे हैं देखे कि किस तरीके से रेंगती हुई नजर आ रही है पा अब बिल्कुल मजबूर इस वक्त फिशासन इन परस्तितियों के आगे जहां तक नजरे घुम रही हैं सिर्फ पॉट सर्फ जल सेलाब नजर आ रहा है सड़कों की तस्वीरे आप देखिए यह सड़कों की तस्वीरे हैं यह मुख्य हाईवे और पूरी तरीके से यहां प तो दो तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं तस्वीरों को देखर अंदाज़ा लगाए जा सकता है कि वहां के हालात किस कदर खराप खोते हुए दिखाई दे रहे हैं हर जगे जल भराब भीशो और तबाही की यह तस्वीरे सैंक्तरात अमिराद देखिये किस तरेके से पानी पानी हो गया है, 27 सालों का बारिश का रिकॉर्ड तूटा है, लोगों के घरों में पानी तन्खुज गया है, जिस वज़े से जन जीवन अस्त ब्यस्त है आगे बढ़ते हैं, रुप करते हैं अगली खबर का, पश्विमंगार की मुख्य मंतरी ममता बैनर जी ने शिक्षक भरती घोटाले में गिरफतार पार्त चटर जी को मंतरी पत से बरखास कर दिया, पार्त की गरफतारी के पांच दिन बाद ममता बैनर जी ने ये आक्शन लि साफ है कि पार्त से पल्ला जार का टीमसी सिक्षक घोटाले की कालिक से खुद को बचाना चाहती है, लेकिन बीजेपी इतनी आसानी से इस मुद्दे को अपने हाथ से जाने नहीं देने वाली बीजेपी जिन सवालों को उठा रही है वो पूरी तरह से बेबुनियाद नहीं है, क्या पार्त को पार्टी से निकाल कर ममता बैनर जी अपनी जिम्मेदारी से बच सकती है सिख्षक घोटाले में हाई कोट के आदेश के बाद जान्ट सुरू होने से पहले, इस पर ममता सरकार ने कोई करवाई नहीं की ममता बैनर जी आज अपना दामन साफ बता रही है, लेकिन जब भरती में नोटों का खेल चल रहा था और लोग विरोध में आवाज उठा रहे थे, तब ममता सरकार क्या स्वोई रही पार्थ को हटा कर भी ममता सरकार सिक्षक भरती घोटा लेके दाग को मिटा नहीं सकती और 2024 के महा संग्राम को देखते हुए बीजेपी इस मुद्दे को आसानी से छोड़ेगी भी नहीं बिरो रिपोर्ट, जी मीडिया उधर सिक्षा बर्दी घोटाले में पार्थ चठर जी के साथ गिरतार उनकी सयोगी अर्पिता मुकरजी ने अपने गर से मिले करोड रुपियों से पला जाड़ दिया है अर्पिता का कहना है कि ये सारा कैश पार्थो दादा का रिपोर्ट में थी हिंदी हो या बांगला या फिर तमिल और तेलुगू फिल्मों में बार-बार कहा जाता है कि अगर आप रईस नहीं है तो आपकी जिंदगी दाग की तरह है अर्पिता चठर जी समझ गई थी रुपए की इस माया को इसी लिए उसने अपने आपको रुपया कमाने की मशीन बना दिया था छोटी-छोटी फिल्मों में काम करने वाली हजारों की पगार पाने वाली अर्पिता ने करोनों से ज्यादा की दौलत कूट डाली अर्पिता ने पार्थ चठर जी के साथ मिलकर ऐसा जाल फैलाया कि बड़े-बड़े अरपती कारोबारी गश खाकर गिर जाए उसके दो घर से तो केवल 50 करोड रुपय कैश मिला है जबकि 5 करोड से ज्यादा का सोना बरामद हुआ है नोटों का ये पहाड सिक्षक भरती घोटाले में गिरफतार पार्थ चठर जी की करीवी अर्पिता मुखर जी के फ्लेट से ही मिला है लेकिन अर्पिता बोल रही है कि करोड रुपय को छोड़िये एक रुपया तक उसका नहीं है सूत्रों के मुताबिक अर्पिता ने एडी की पूस्ताज में अपने घर से बरामद कैस से पला जाल लिया है पूस्ताच में अर्पिता ने कहा बरामत पैसा उसका नहीं बलकि पार्थ चडरजी का है अर्पिता के मताबिक उसे नहीं पता पैसा कहां से आया और कैसे कमाया गया उसने इस पैसे का इस्तिमाल कभी नहीं किया बलकि पार्थ के लोग उसके घर में एक कमरे में पैसा रख कर चले जाते थे उस कमरे में जाने की इजाज़त मुझे नहीं थी अलमारी में लॉक भी पार्थ के आदमी ही लगाते थे यानि अर्पिता इस मामले में पूरी तरह किनारा करके खुद को बचाने की कोशिश कर रही है एडी जल्द अर्पिता और पार्था को आमने सामने बिठा कर पूस्ताच कर सकती है चुलिए आगे बढ़ते हैं अर्पिता के दो फ्लैट पर हुई छापे मारी में करीवन पचास करोड से जादा का कैश मिला है और सोने के जेवरात और विदेशी करंसी तक बरामत की गई है अर्पिता के घर के कोणे कोणे से कैश बरामत हो रहा है और लगातारिस की जाच भी हो रही है देखिए इस रपोर्ट का इडी ने अर्पिता के दूसरे मकान पर बुधवार की शाम छापा मारा तो सबकी आँखें फटी की फटी रह गए फ्लेट में अलग अलग जगे छिपा करोडों की दौलत रखी गई थी अर्पिता के पार्ट चिररजी के साथ मिलकर काली कमाई का कारखाना खोल रखा था अर्पिता के ठिकानों से अब तक 50 करोड से ज्यादा का कैश, सोना और विदेशी करंसी बरामत हो चुकी है अर्पिता के दूसरे घर में पड़ी रेड में 2500 के नोटों के बंडल मिले है इसके अलावा एक एक किलो की तीन सोने की इटें, पांच-पांच-सो ग्राम के छे कंगन और एक सोने का पैन भी मिला है कमरों के अलावा वाश्रूम, वार्डरोब और किचन से भी कैश मिला है पलंग, गमले, वाशिंग मसीन तक में कैश शिपा कर रखा गया था पेंटिंग्स और संदूक तक में नगदी शिपा कर रखी गई थी कैश की गिंती बुधवार शाम करीब 6 बजे से शुरू हुई और गुरुवार सुबह 4 बजे तक चलती रही नोट गिनने के लिए 5 मशीने लाए गई और सुबह बक्सों में नगदी भरकर ट्रक से भेजनी पड़ी अरपिता के दूसरे घर से कुल मिलाकर 27.9 करोड रुपए और 4.3 करोड का सोना बरामद हुआ है एक सोने का पेंड भी मिला है पिछले हफते पहले घर पर हुई रेड में 21.9 करोड रुपए 76.6 लाग रुपए का सोना और 56.6 लाग रुपए की विदेशी करेंसी बरामद हुई थी अरपिता के चार ठीकानों पर छापे मारी में अब तक 50 करोड से ज्यादा की नगदी, सोना और डॉलर मिल चुके है एडी को आशंका है कि ये घोटाला सो करोड से भी ज्यादा का हो सकता है दिरो रिपोर्ट, जी मीडिया राश्पदी द्रौपदी मुर्मू पर दिये विवादित बयान को लेकर कॉंगुस नेता अधी रजजन चौदरी बुरी तरह से फास चुके है लोगसभा में गुरुवार को जब स्मृती इरानी ने उन्हें घेरा तो वो कहने लगे कि स्मृती गोआ का गुस्सा संसद में उतार रही है राश्रपती द्रौपधी मुर्मू पर अमर्याधी टिपड़ी के मामले में बीजेपी ने कॉंग्रेस पर हल्ला बोल दिया है संसद से सरक तक बीजेपी ने समुध्ये पर कॉंग्रेस को घेरने का अएलान कर दिया है कल संसद में स्मृति इरानी ने जिसाक्रामक अंदाज में इसमुद्दे को उठाया उसके बाद इस बात में कोई शक नहीं कि इसमुद्दे पर सियासी पारा और हाई होने वाला है और कल कॉंग्रेश के नेता सदन ने देश की राष्ट्रपती को राष्ट्रपतनी कहकर संबोधित चरूं का अपमान किया कॉंग्रेश पार्टी आदिवासी महिला का ये सम्मान पचा नहीं पा रही बीजेपी ने इसे आदिवासी समुदाई की महिला राश्ट्रपती का अपमान बताते हुए सीधे सोनिया गांधी पर निशाना साधा बीजेपी के इस वार पर अधीर रंजन ने पलटवार करते हुए कहा किस्मृती गोवा का गुस्सा संसद में उतार रही है राश्ट्रपती के खिलाप अधीर रंजन की विवादित बयान पर बीजेपी ने बहुत आक्रामक रूख अपना लिया है जाहिर है आयसे में आने वाले दिनों में सियासी पारा हाई ही होने वाला है बिरो रिपोर्ट जी मीडिया वहीं देगे राश्ट्रपती को लेकर अधीर रंजन चौधरी के बयान पर बीजेपी बुरी तरस से हमलावर हो गई है बीजेपी शासत राजों के मुख्यमंत्रियों ने भी कॉंग्रस के खिलाप अप मुर्चा खोल दिया है देखे इस रपोर्ट में राश्ट्रपती को लेकर दिये गया अधीर रंजन चौधरी के एक बयान से कॉंग्रस मुश्किलों में घिर गई है कॉंग्रस अध्यक्ष सोनिया गांधी को सपाई देते नहीं बन रही है सोनिया कह रही है कि अधीर माफी मांग चुके हैं सोनिया गांधी भले ही इस मुद्दे को तूल ना देने की बात कह रही हो लेकिन बीजेपी ने कॉंग्रस को घेरने में पूरी ताकत लगा दी है राश्ट्रपती पर विवादित बयान के मामले में बीजेपी शाशित राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने भी एक साथ मोर्चा खोल दिया है लेकिन कॉंग्रेस ने उनके नेता अधीर रंजन चोधरी ने जिस निक्रिष्ट मानसिक्ता का परिचे दिया है घटिया पन का परिचे दिया है एक आदिवासी समुदाई की महिला राष्टपती के अपमान के मुद्दे को बीजेपी पूरी तरह से भुना लेना चाहती है अधीर रंजन के बयान पर बीजेपी पूरे देश में कॉंग्रेस का विरोत करेगी सूत्रों के मुताबिक बीजेपी आज भी संसत के अंदर और बाहर कॉंग्रेस के खिलाफ प्रजर्शन करेगी बिरो रिपोर्ट जी मीडिया राष्टपती पर विवादित बयान देकर अधीर रंजन चौधरी बुरी तरह से फास चुके है अधीर रंजन ने अपने बयान पर सफाई देते हुए कहा है कि वो बीजेपी से नहीं खुद राष्टपती मुर्मू से मिलकर माफी मागेंगे एक तरफ बीजेपी अधीर रंजन पर हमलावार है तो दूसरी तरफ राष्टपती के अपमान के मामले में आप केस दर्ज होने भी शुरू हो गए हैं मध्यप्रदेश के टिंडवरी में अधीर रंजन चौधरी के खिलाफ फायार दर्ज कराए गई है एक शिकायक पत्रफ प्रस्टुस किया गया जिसमें स्क्री अधीर रंजन चौधरी नेता प्रस्टिपार्ट पार्टी के दौरा धारत के महमही राष्टपती द्रोपती मुर्मूल की के खिलाफ पक्मान जनक सब्द करने के संबन्द में आविदन प्रस्टुस किया गया राष्ट्रपती को लेकर दिये अमर्याधित बयान पर घिरे अधीर रंजन चौधरी की मुश्किलें इतनी भरी नहीं है राष्ट्री महिला आयोग ने भी अधीर रंजन के बयान का संग्यान लेते हुए उन्हें नोटिस भेज दिया है जाहिर है अधीर की मुसीबतें राष्ट्रपती को लेकर दिये बयान से अधीर ने ना सिर्फ अपनी मुसीबतें बढ़ाई बलकि कॉंग्रस अध्यक्ष सोनिया गांधी को भी मुश्किलों में डाल दिया है यह मुश्किल तब और बढ़ गई जब संसत परिसर में सोनिया की केंद्री मंत्री स्मृती इर रमा देवी अपनी कुर्सी से उठकर नीचे की और बढ़ी इसी दोरान सोनिया रमा के पास आए अब इस लडाई की पूरी कहानी आप वहां मौझूद बीजेपी सांसत रमा देवी से खुद सुनिये जगरे की इस कहानी में एक चश्मदीर एंसीपी की सांसत सुप्रिया सुले भी है जो लोकसभा की कारवाही के दोरान सोनिया गांधी के पीछे ख़डी थी सुप्रिया सुले ने ही सोनिया गांधी को शांत कराया और वहां से लेकर गई इस लड़ाई को लेकर कॉंग्रस ने आरोब लगाया है कि स्मृति इराणी ने सोनिया गांधी के साथ अफमांजनक बरताओ किया कॉंग्रस का दावा है कि बीजेपी के महिला और पुरुस सांसद सोनिया पर हावी हो गए और उनके साथ बतसलू की की हालागी बीजेपी का दावा है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ सवाल ये कि क्या वो सोनिया जो संसद मे अधिर रंजन के लिए इसमृति इराणी से तू-तू मेमे कर रही है वो अधिर के खिलाब कोई कदम उठाएंगी बीरो रिपोर्ट जी मीडिया असम में आतंकी स्रीपोर्ट सेल का भंडा फोर हो चुका है बंगलादेशी आतंकी संगठन के 12 जहादियों को गिरफतार किया गया है अलकाइदा तक से जोड़ना है इसके कनेक्शन ये रिपोर्ट देखे पटना में टेरर मॉडियूल के भंडा फोर्ट के बाद अब असम में भी मदर्से की आर में आतंक का का कारोबार चलाने वालों का भंडा फोर्ट हुआ है और ऐसे आतंकी मॉडियूल से सम्मेद 12 लोगों की गिरफतारी हुई है दरसल असम के चार इलाकों में टेरर मॉडियूल के गिरोह का भंडा फोर्ट हुआ है मॉरी गाउं, बार पेटा, गुआ हाटी और गोल पारा से आतंकी गत्विधियों के शक में मॉलबी मुस्तफा समेद 12 लोगों को गिरफतार किया गया है जिनका सम्मन्द दुनिया के खुंखार आतंकी संगठन AQIS यानि अलकाइदा इंदा इंडियन सब कॉंटिनेंट और बांगला देशी आतंकी संगठन अंसारुला बांगला टीम यानि ABT से जुड़ा है असम पुलिस ने मौरी गाउं से मुस्तफा नाम के शक्स को हिरासत में लिया था जिस पर मदरसे की आड़ में आतंकी गतविधियां चलाने का आरोप था उससे मिली जानकारी के बाद ही दूसरी जगहों से 11 और संदिक्दों को दबोचा गया असम के सियम ने कहा है कि राजजी में सरकारी मदरसे तो बंद हो चुके हैं लेकिन चल रहे मजहभी मदरसे में ऐसी जिहादी साजिशों की ख़बर परिशान करने वाली है जल्द ही इसके खलाफ कारवाई होगी कि हमारा जो सरकारी मदरसा 700 था उनको तो हमने बंद कर दिया और अभी जैनरल एडूकेशन उनमें स्टार्ड हो गया आज जो एक मोडियूल हमको मिला या जो मोडियूल को हमने एक्शन लिया वो मोडियूल को लीट कर रहा था एक मदरसा का सिक्षक ने हम लोग ने लोगों को एरेस किया है उससे हम लोग को काफी और जानकरी मिलेगा पुलिस ने मोरी गाओं के जमियत उलहुदा मदरसा को सील कर दिया है इस निजी मदरसे में ही लंबे समय से जिहादी गदविलियां चल रही थी मदरसा के संस्थापक मुफ्ती मुस्तफा को गिरफ्तार कर उससे पूस्ता चल रही है पुलिस ने मुस्तफा के बैंखातों को भी जब्स कर लिया है बिरो रिपोर्ट जी मीडिया आगे बढ़ते हैं करनाटक में बीजेपी नेता प्रवीन के कातलों पर उत्तर प्रदेश जैसा एक्शन होगा सीम बोमाई ने जिहादियों पर यूपी मॉडल की तरह कारवाई की बात कही है देखिए इस रिपोर्ट में बीजेपी कारेकरता की हत्या के बाद गलाकाट गैंक से निपटने के लिए करनाटक में योगी मॉडल अपनाने की तैयारी हो रही है यूपी में योगी सरकार ने जहादियों के खिलाब जिस तरह से कारवाई की है उसी तरह के एक्षन की तैयारी करनाटक में हो रही है दक्षन कंडर में बीजेपी नेता प्रमीरिण की हत्या के बाद उनके परजनों से मिलने गए करनाटक के मुख्य बंसरी बसवराज बॉंबई ने यूपी मॉडल की तरज पर कारवाई की बात कही है प्रमीरिण की हत्या की बात से करनाटक में लोगों में भारी आक्रोश है दो आरोपियों की गिरफतारी भी हो चुकी है साथ ही कई और लोगों को हिरासत में लेकर पूस्ताश की जा रही है सीएम बसवराज के एलान के बाद इतना दो तैय है कि करनाटक में गला काट गैंग का काउंटडाउन शुरू हो गया है जल्दी उत्रप्रदेश की तरह करनाटक में भी जहादियों का पक्का इलाज होगा बिरो रिपोर्ट जी मीडिया गटबंधन टूटते के बाद ओम प्रकाश राजबर पर समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव का तन्ध सामने आने आने लगी है अखिलेश को खरी खोटी सुनाई तो अब बारी पलट बार की थी अखिलेश ने कहा कि राजबर पर दूसरे दलों की प्रेत आत्मा आ गई है और उन्हें जाड़ फूख से ही ठीक करवाना पड़ेगा अपने पिता पर इस हमले से अरुन राजबर उखड़ गए और अखिलेश को ही उल्टे जाड़ फूख करवाने की सलाह दे डाली अखिलेश ने राजबर को निशाने पर लिया साथ ही अपने चाचा शिवपाल यादो पर भी खूब तंज कसा अपनी पार्टी को मजबूत करें पहले तो विदान सबाच चुनाओं में समाजवादी पार्टी गडबंधन की हार हुई और अब ये गडबंधन भी विखर गया है ऐसे में सवाल यह उठ रहा है कि क्या 2024 का लोग सबाच चुनाओ समाजवादी पार्टी या केले लड़े समाजवादी पार्टी के कदावर नेता आजम खान करीब दो साल बाद जेल से बाहर आये हैं लेकिन बार बार कोड के चक्कर लगाते लगाते इतने परिशान हो चुके हैं कि उन्होंने खुद को ही मदारी का बंदर करार दिया उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी आजम खान ने खुद को मदारी का बंदर दो जरूर कहा लेकिन ये नहीं बताया कि उनका मदारी कौन है बिरो रिपोर्ट जी मीडिया लूलू मॉल में नमास के बवाल बार चार दन पहले समाजवादी ने था आजम खान ये कहते सुनाई दिये थे कि वो ना तो किसी लूलू को जानते हैं ना किसी लूलू को लेकिन चार दिन बाद ही वो अरूप लगा रहे हैं कि लूलू मॉल में नमाज की साज़श का संगी कनेक्शन है मुरादाबाद कोट में पेशी पर आये आजम खान का सामना फिर लूलू मॉल के सवाल से हुआ तो उनके जुबाँ पर संग आ गया चार दिन पहले लूलू मॉल के सवाल पर आजम खान भड़कते नज़र आये थे खैर मुरादाबाद कोट में आजम से मीडिया की बाचीट उन पुलिस वालों पर भारी पर गई जो उन्हें कोट में पेशी के लिल आये थे दरसल आजम से सवाल जबाब के वीडियो में रामपुर के पूर्व चेरमेन अजहर खान दिग गए जेल में बंद अजहर के अलग से मुरादाबाद कोट में पेशी थी ऐसे में दोनों का वीडियो साथ वाइरल हुआ तो चार पुलिस वाले सस्पेंट कर दिये गए महीं देखे केंद्र सरकार के हर घर तरंगा अभियान पर पीडिपी अद्यक्ष महबुबा मुफ्ती ने निशाना साथा महबुबा ने आरोप लगाया है कि सरकार डरा धमका कर कश्मीर में हर तरंगा अभियान चलाना चाहती है महबुबा ने ये भी कहा कि अगर सरकार में हिम्मत है तो चीन ने जिन चेतरों पर अवैत कबजा किया है वहाँ जंडा फेरा कर दिखाए लेकिए उस रबॉर्ट आजादी की 75 वी वर्षगाट पर आजादी का अमरित महत्सों के तहट हर घर तिरंगा अभियान की तयारी चल रही है लोगों को अपने घर में तिरंगा फेराने के लिए प्रेरित किया जा रहा है इसमें किसी को क्या दिक्कत हो सकती है लेकिन पीडीपी चीफ महुबा मुफ्ती तिरंगे पर भी सियासत कर रही है श्रीनगर में एक रैली के दोरान महभूबा ने प्रदानमंतरी मोदी को चुनोती दी कि हिम्मत है तो पूर्वी लदाख में चीन के अवयत कबजे वाले इलाके में जंडा फैरा कर दिखाए को भी पॉलिटिक्स बना दिया अगर जंडा गारना है तो जो चीन ने हमारी जमीन पर कबजा किया है एक हजार सुकेर किलो मीटर पर वहां जाके वह कबजे से वापस लेके वहां जंडा गारो मेहुवा से पहले नेशनल कांफरेंस के अध्यक्ष फारुक अब्दुल्ला भी तिरंगा अभियान को लेकर विवादित बयान दे चुके हैं यही नहीं मेवबा मुफ्ती ने एक बार फिर पाकिस्तान का राग भी अलापा कहा पाकिस्तान से बाचीत के बगार कश्मीर समस्या नहीं सुलच सकती बिरो रिपोर्ट जी मीडिया